Hello friends, welcome to shorthand Guruji. आज की video में हम बात करेंगे SSC Stenographer 2018 के रिटन एग्ज़ाम के बारे में। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि 5 से 7 फरवरी तक की एग्ज़ाम होने वाला है और अब एक महीने से भी कम का टाइम हम लोग के पास बचा हुआ है। तो इतने कम दिनों में अपनी स्टडी को किस तरीके से करना है, क्या स्ट्रेटजी अपनानी है और किस तरीके से पढ़ाई करनी है, कब रिवीजन करना है, कितना our time देना है अपने स्टडी को, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ इस video में। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरी देखिएगा और आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा। तो चलिए फिर समझते हैं कुछ स्ट्रेटजी टिप्स। देखिए, सबसे पहले तो आप समझिए कि जब आपके पास इतना कम टाइम बचा हो, इस एग्ज़ाम के लिए नहीं किसी भी एग्ज़ामिनेशन के लिए, चाहे वो आप सीजीएल डाले हों या स्टेट लेवल कोई एग्ज़ाम हो, कोई भी एग्ज़ाम हो, अगर आपके पास इतना कम टाइम बचता है तो आपको अदर कोई सब्जेक्ट या अदर किसी एग्ज़ाम की तैयारी नहीं करनी चाहिए। लाइक कुछ लोग शॉर्ट हैंड भी सीख रहे होंगे, कुछ लोग और भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे होंगे, तो ऐसे आपको नहीं करना है। आप शॉर्ट हैंड भी बंद कर दीजिए इस रिटन एग्ज़ाम तक, और अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कुछ लोग मैथ पढ़ रहे हैं, कुछ लोग हिंदी पढ़ रहे होते हैं अदर एग्ज़ाम्स के लिए, या और कोई सब्जेक्ट पढ़ रहे होते हैं, तो उसको आपको रोकना होगा क्योंकि एग्ज़ाम आपका पास में है, उस सब के लिए आपके पास टाइम नहीं है। आपके पास जितना भी टाइम है, आप जो अदर सब्जेक्ट की पढ़ाई करते थे वो सारा आपको इसी पे देना है। तो मैं कुछ टाइम बता देता हूँ कि आपको कम से कम कितना पढ़ना चाहिए। तो अकॉर्डिंग टू मी कम से कम सात घंटे, जी हाँ, सेवन आवर्स की स्टडी आप सभी लोग को करना चाहिए इन दिनों में। अगर आप उससे ज़्यादा करते हैं तब तो बेटर ही है आपके लिए, बट मिनिमम सेवन आवर की स्टडी और वो स्टडी फोकस्ड स्टडी रहनी चाहिए। अब इस सेवन आवर को हम डिवाइड करते हैं तीन पार्ट में, क्योंकि हमारे एग्ज़ाम में तीन सब्जेक्ट आते हैं, इंग्लिश आता है, जीएस आता है और रीजनिंग आती है। तो सेवन आवर में वन आवर तो आप निकाल दीजिए सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग के लिए। आपकी जितनी ज़्यादा हो सके उतनी प्रैक्टिस रीजनिंग के लिए करिए, क्योंकि रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप फिफ्टी में से फिफ्टी भी स्कोर कर सकते हैं। बाकी इंग्लिश और जीएस में तो ये पॉसिबल नहीं होता है कि आप पूरे पूरे नंबर ला पाएँ, लेकिन रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट होता है जो कि काफ़ी ज़्यादा टफ नहीं आती है स्टेनोग्राफर में, तो ये बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है अच्छा स्कोर करने के लिए, और हम काफ़ी लोग स्कोर भी करते हैं इसमें। तो जब सब लोग करते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते, बस आप अपनी प्रैक्टिस अच्छी रखिए, आप भी अच्छा स्कोर कर पाएंगे रीजनिंग में। तो रीजनिंग में तो मेरे हिसाब से कुछ बताना नहीं है, बस आपको प्रैक्टिस करनी है। लोग रीजनिंग पढ़ तो चुके ही होंगे, अब सिर्फ और सिर्फ आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है और कुछ नहीं करना है। एक घंटे डेली कंसिस्टेंसी बना के करनी है, गैप नहीं होना है किसी दिन। और अब हम मेन पॉइंट पे आते हैं, जो हमारा दो सब्जेक्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है इंग्लिश और दूसरा है जीएस। इन दोनों के लिए तीन तीन घंटे आपको देने होंगे। तो इंग्लिश में जो आप तीन घंटे देंगे उसमें से आप दो घंटे तो सबसे पहले ग्रामर के लिए रिजर्व रखिए कि दो घंटे आपको सिर्फ और सिर्फ ग्रामर पढ़नी है, उसमें वोकैब्स इंक्लूड नहीं होंगी, उसमें और भी कोई चीज़ इंक्लूड नहीं होंगी। ग्रामर आप किस तरीके से पढ़ेंगे, तो पहले तो आप स्टार्ट करेंगे जो रूल्स आप पढ़ते थे, या बाकी चीज़ों के आप पहले एग्जाम्पल सॉल्व करते, उस टाइप से आपको नहीं पढ़ना है। सिर्फ आपको प्रीवियस ईयर उठाना है। जैसे मैं अपनी वीडियोस में बताता हूँ कि बेस्ट बुक होती है घटना चक्र, तो ऐसी प्रीवियस ईयर उठाइए जिसमें सोल्यूशन भी हो। ध्यान से बात सुनिएगा, प्रैक्टिस सेट की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, प्रीवियस ईयर की बात कर रहा हूँ। आप प्रीवियस ईयर उठाइए और उसमें एक एक क्वेश्चन को सॉल्व करिए और देखिए उसमें क्या रूल्स फॉलो हुए हैं और वो रूल्स आप एक नोटबुक बना के लिखिए, ठीक है। और डेली आपको उसको रिवाइज़ करना है। तो आप जितने भी क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा आप सॉल्व कर पाएँ दो घंटे में आप करिए। वो किसी भी सिलेबस रिलेटेड हो, आपका स्पॉट एरर हो या फिर फिल इन द ब्लैंक्स हो, इम्प्रूवमेंट हो या कोई भी पार्ट हो इंग्लिश का, आप इसको सॉल्व करिए। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सॉल्व करेंगे आपके लिए वही हेल्प होगा। आपको इस इन दिनों में जो एक महीने से भी कम का टाइम है, इसमें आपको एक ग्रामर की बुक खोल के नहीं बैठनी है, रूल वाइज नाउन प्रोनाउन इस तरीके से पढ़ने का समय अब नहीं है। वो आपने जब नोटिफिकेशन आया था तब से लेकर आपने अभी तक जो पढ़ाई की तब आपने ये सब किया तब तो ठीक था, बट आपको अब रूल नहीं पढ़ना है। अब आपको डायरेक्ट इस पर फोकस करना है कि आप प्रैक्टिस सेट लीजिए और उसको भी सॉल्व करिए टाइम टू टाइम, और प्रीवियस ईयर भी लीजिए। प्रीवियस ईयर में जिसमें आंसर दिए रहते हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए। और जैसे पैसेजेस होते हैं, क्लोज टेस्ट होता है, तो इन सब के भी आप जो प्रीवियस ईयर से पढ़ाई करेंगे, आप रूल्स को नोट करते जाइए अपने नोटबुक में कि इसमें कौन सा रूल फॉलो हो रहा है। ज़रूर वो रूल बार बार रिपीट होता रहता है, क्योंकि इन दिनों यही सब आपके काम आने वाला एग्जामिनेशन में आपने जो रूल्स में पढ़ा था वो सब रूल्स तो किसी को याद होते नहीं है, सिर्फ यही प्रीवियस ईयर और प्रैक्टिस सेट ही आपके काम आएगा। फिर इंग्लिश का जो एक घंटा बचा है उसमें आप अपने आप से डिवाइड कर सकते हैं। आपको इडियम एंड फ्रेज भी लर्न करना होगा, आपको एंटो साइनो भी लर्न करना होगा। तो इडियम फ्रेज, एंटोनिम और सिनोनिम के लिए आप कुछ एक्स्ट्रा मत करिए। सबसे पहले तो जो आ चुके हैं एग्जामिनेशन में वो तो पूरे के पूरे आपको कम्प्लीटली तैयार होना चाहिए, जितने आ चुके हैं एग्जामिनेशन में। और जितने नहीं आए हैं उसमें आपको एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है। आपने अब तक जो पढ़ाई की है उसको एक बार रिवाइज़ करना है पूरे महीने भर में। जितना भी आपने पढ़ा हो, कम पढ़ा हो, ज़्यादा पढ़ा हो, तो दो चीज़ें आपको ध्यान देनी है कि एक तो जितना आपने पढ़ा उसको रिवाइज़ करिए, और जितना प्रीवियस ईयर में आ चुका है वो तो आपको हर हाल में तैयार होना ही चाहिए। तो ये इस तरीके से तीन घंटे आप अपने देंगे इंग्लिश की प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। और अब नेक्स्ट चलते हैं जीएस की प्रिपरेशन पे। तो जीएस के लिए भी आपको तीन घंटे देना है, जिसमें से आप आधे घंटे तो निकाल दीजिए करंट अफेयर्स के लिए। पीछे के छः से सात महीने के करंट अफेयर्स आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, और हाईलाइटर लेके आप पढ़ने बैठेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए। आप छः से सात महीने के करंट अफेयर, जैसे कुछ लोग नोट्स बनाए होंगे जो कि डेली करंट अफेयर्स नोट्स करते हैं, तो उनके लिए तो सबसे बढ़िया बात है, उनको सिर्फ वही नोट्स पढ़नी है। बट जिन्होंने नोट्स नहीं बनाई, जो बुक लेके पढ़ते हैं, उनके लिए यही है कि वो हाईलाइटर लेके बैठें और जो उनको पॉइंट लगे कि हाँ ये मेरे एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल है, सिर्फ वही तैयार करें। क्योंकि इतने सारे करंट अफेयर्स हैं और सब आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है और आप सबको कवर भी नहीं कर पाएंगे इतनी जल्दी आधे घंटे में।
तो वही आप पढ़ें जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, या तो अगर आप नोट्स बना रहे तो बहुत ही यूज़फुल है आपके लिए। उसके बाद जो ढाई घंटे बच रहे हैं उसको आप कैसे यूज़ करेंगे। ढाई घंटे में आपको जो प्रीवियस ईयर आपके पास है उसमें देखिए आप क्वेश्चन वाइज स्टार्टिंग में ही दिया हुआ रहता है कि आप में जियोग्राफी कितने क्वेश्चंस हैं इस बुक में, हिस्ट्री कितने क्वेश्चंस हैं, साइंस कितने क्वेश्चंस हैं। तो ये सब आपको क्वेश्चन वाइज जो है डिवाइड करके पढ़ना है। मैं पहले एक वीडियो में बताया था। तो जैसे मान लीजिए आपको डिवाइड वाइड करने के बाद टोटल आंसर आ रहा है कि ट्वेंटी क्वेश्चन आपको हिस्ट्री में पढ़ने हैं, फिफ्टीन क्वेश्चन आपको जियोग्राफी में पढ़ना है, टेन क्वेश्चन आपको केमिस्ट्री में पढ़ना है, टेन क्वेश्चन बायोलॉजी में पढ़ना है। इस तरीके से आप डेली बनाइए कि आपको डेली कितने क्वेश्चन पढ़ने हैं। ये आपको मंडे टू सैटरडे ही अप्लाई करना है और संडे को ये सबका रिवीजन करना है। यानी कि जो भी मंडे से लेकर आपने सैटरडे तक टेन टेन क्वेश्चन या ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन आपने जो भी पढ़ाई की थी वो सब क्वेश्चन को सिर्फ रिवाइज करना है संडे को, कोई एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना है आपको। ये समय ऐसा नहीं है कि आप लूसेंट लेके बैठे हैं या फिर आप कोई बुक लेके बैठे हैं हिस्ट्री की, उसको आप पढ़ते चले जा रहे हैं। ये टाइम आपका नहीं है। अब टाइम आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर सॉल्व करने का है और जितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व करते हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा आपके लिए। और इन सब के साथ आप ध्यान दें कि तीसरे दिन या चौथे दिन आप एक घंटे निकाल के कोई भी स्पीड टेस्ट ज़रूर दें। ऑनलाइन बहुत सारे स्पीड टेस्ट आजकल मिल जाते हैं, तो आप ट्राई करें कि कोई भी बेस्ट स्पीड टेस्ट जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल है, यानी कि टेन प्लस टू के लिए बहुत ज़्यादा हाई लेवल आपको नहीं जाना है, टेन प्लस टू के लिए जो भी सफिशेंट है वो स्पीड टेस्ट आप दे सकते हैं। और जितना ज़्यादा स्पीड टेस्ट आप देंगे उतना ही आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता है एग्ज़ाम के लिए, और कॉन्फिडेंस के साथ साथ आप टाइम भी आप मैनेज कर पाएंगे। आपको टाइम मैनेज करना भी बहुत अच्छे तरीके से आ जाएगा जितना ज़्यादा आप स्पीड टेस्ट देते हैं, क्योंकि रीजनिंग जैसे सब्जेक्ट्स में स्पीड बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आप जितने कम टाइम में क्वेश्चन को कर पाएंगे, क्योंकि रीजनिंग जो रहती है SSC steno की वो ऐसी रहती है कि लगभग 45 क्वेश्चन 48 क्वेश्चन तो सब सॉल्व कर लेते हैं जिसने रीजनिंग पढ़ी है, बट आप कितने कम टाइम में रीजनिंग सॉल्व कर पाते हैं ये इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए, क्योंकि आपको 120 मिनट में 200 क्वेश्चन करने हैं। अब आप खुद ही अपने हिसाब से कैलकुलेट कर लीजिए कि एक क्वेश्चन पे कितना मिनट मिलता है। तो यही कुछ टिप्स थी जो कि आपको फॉलो करना है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा प्रेशर अपने ऊपर नहीं लेना है, एकदम एंजॉय करके पढ़ाई करिए। और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।